Hey guys, welcome to my channel VIMLA DEVI YouTube channel. आज हम आपको बताएंगे सपने में अपनी माँ को देखना, अपनी मृत माँ को देखना या जीवित माँ को देखना, किस परिस्थिति में आपने अपनी मदर को देखा है और उसका क्या मतलब होता है, इन सब के बारे में हम, हम आपको आज जानकारी देंगे। सबसे पहले हम आपको बता दें, सपने में अपनी मदर को देखना बहुत ही शुभ स्वप्न माना जाता है, क्योंकि माँ को ममता की मूर्त माना जाता है। यानी कि सपने में यदि हमें अपनी माँ दिखाई देती है, या वो मृत हो या फिर जीवित हो, अपनी माँ यदि हमें दिखती है तो यानी हमारा मन आज प्रसन्न रहेगा आने वाले समय में। और जिस दिन आपने ये सपना देखा है, कहीं से आपको अच्छी खबर मिलेगी और कोई आपका सहयोग करेगा। यदि श्राद्ध के दिनों में आपने अपनी मृत माँ को देखा है सपने में, तो जिस दिन उनके प्राण तजे थे यानी प्राण त्याग हुआ था, उस दिन आपने अन्न और जल का आहार दान करना है। इससे आपकी माँ की आत्मा को शांति और संतुष्टि मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, माँ ही एक ऐसी होती है जो अपने बच्चों पे करुणा करती है, चाहे वो किसी भी परिस्थिति में हो, या वो गुस्सा हो, या उसने कोई गलत कार्य किया हो, या अच्छा कार्य किया हो, सम्मान्य कार्य किया हो, माँ हर परिस्थिति में करुणामयी और प्रसन्न रहती है अपने बच्चों के ऊपर। इसलिए सपने में माँ का आना बहुत ही शुभाशुभ फल प्राप्ति होने के संकेत माने जाते हैं। यानी आपका सपना बहुत अच्छा सपना है जो आपको आपके सपने में अपनी मदर को आपने देखा है। यदि सपने में आपने अपनी मृत माँ को देखा है, यदि आप कोई कार्य करना चाह रहे हैं कि शुरू करें या ना करें, ऐसे टाइम में आप कार्य को शुरू कर सकते हैं। यानी यह सपना दर्शाता है कार्य की सिद्धि को, यानी आपका, आप जिस कार्य को करना चाहते हैं उसमें आपको सफलता मिलने वाली है, ऐसा सपना आने से, सपने में अपनी माँ को देखने से। ऐसी ही जानकारी के लिए प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें। यदि आपका कोई ड्रीम है जिसका मीनिंग आप जानना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं, उसका मीनिंग हम आपको बताएंगे। Thanks for watching this video.